और इधर पाकिस्तान में हिंदूओं से अत्याचार पर भारत नाराज है। पाकिस्तान की काली कर्तू दुनिया के सामने उजागर की थी। पाकिस्तान के सिंद प्रांथ के धर की गाओं में होली के दिन दो हिंदू लड़कियों को अगवा किया गया। पर खौफ है, डर है। सुदर्शन न्यूज की खबर पर एक पर फिर से सरकार चेती है, बड़ा एक्शन लिया गया है और इस मुद्दे को सुदर्शन न्यूज ने ही अपने प्लाटफॉम पर सबसे बड़ी जगा दी जिसके बाद भारत सरकार की तरफ से इस पर कड़ी प् विदेश मंत्री सुष्मा स्वराज ने किस तरह से पाकिस्तान को लतार लगाई है और जवाब तलब किया है, आप खुछ सुनिए। इस पूरे मामले को संग्या में लेते हुए पूरी रिपोर्ट मांगी है और उन्होंने ट्वीट भी किया इसके लिए मकायदा किया है वास्ट इंडियन हाई कमिशनर इन पाकिस्तान टू सेंड रिपोर्ट अन दिस ये बड़ी खबर और बड़ा असर। इसके लिए पाकिस्तान को गाला जाओं ज्यादा दिन नहीं बीते इमरांद खाना तंकिस्तान का आका जिसे कहेंगे उन्होंने नसीयर दीती कि भारत को पाकिस्तान से सीखने की जरूरत है कि यहां पर अलप संक्यकों को कैसे रखा जाता है यह है सच्चाई और सच्चाई जब सामने आई है तो एक बर फिर से पाकिस्तान की दुनिया भर में तूटू हो रही है वो हिंदू लड़कियां दोनों नावालिक बच्चियां किस तरह से खौफ के साए में हैं क्या कुछ उनके साथ हुआ है, आप खुद उनकी जबाले सुगे बच्चियों के पिता है, जो पूरी तरह से अपना आपको बैचे है यह वो पिता है जो जिसका दर्द शाहीद ही कोई समझे ये वो पिता है जिसका दर्द पाकिस्तान में कोई सुनने वाला नहीं है लेकिन इस पिता के दर्द को इसकी आवाज को हमने उठाया सुदर्शन न्यूज ने प्रमुक्ता से इस खबर को दिखाया कि पाकिस्तान में किस कदर अल्पिसंक्यक हिंदू के साथ अत्याचार हो रहा है उनकी बेटियों के साथ उनकी बैनों के साथ किस कदर जबरन उनका धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है वहां पर हिंदू खौफ के साहे में जीरे को मजबूर है जब हमने पिता के इस दर्द को इस चीक को अपने प्लाटफॉम पर जगा दी तो इसके बाद भारत सरकार भी इस खबर पर चेता है विदेश मंतरी सुश्मा स्वराज ने इस पूरी खबर पर काकिस्तान को लतार लगाते हुए इस पर पूरी विस्तरत रिपोर्ट पूरी विस्तरत जानकारी मांगी है अब रहे हैं और साथी साथ राश्वादी चिंतक आविजी अबारे साथ आविश्रंकर जी जुड़ रहे हैं सौरफ सबसे बड़ी बात ये ये बाते हम लगातार दिखाते रहे हैं भारत को पाकिस्तान से सीखना चाहिए ये सीखना चाहिए ये हालत है वहां के जौल पसंक्या किंदू है जी देखे लाउनी बता दू आपको कि जो सुस्मा सुराज है हमारी विदे समंतरी हमने लगाता इस खबर को प्रमुक्तस उठाये था उन्होंने ट्विट किया था और पाकिस्तान की सरकार से जवाब मांगा था और जो वहां के सुचना मंतरी है फवाद चौधरी जितना वक्त वो ट्यूटे पर टाइप करने में लगा रहे थे सुस्मा सुराज को जवाब दिनम लगा रहे थे अगर वो थोड़ा सा भी गंभीर होते तो वहां पर ठाने में फोन करके करते कि यह जो हिंदू परिवार है पीडित परिवार है आप उनके साथ इंसाफ करिए लेकिन यह दोरा चरित लगतार पाकिस्तान का सामने आता है ल वहां पर बात पाक प्रेमी यह उन्हें यह नज़र नहीं आएगा अधिस्टाना भी तुल बागरपूर बात यह है कि वहाँ पे हंडू अल्प सुच्छक है तो वहाँ उसके सास्थ हो रहा है कि दो हंडू बहुर संक्यक है यह कीजें तो हंडूस्तान में भी हिंडू के साथ रोड़ हो रही है यह जो दो बच्चियों का वहां पे जो जबरदस्ती उनको वहां से ले जाके इनको धरम की परिवर्टन कराये जाए यह पाकिस्तान में हो रहा है और अगर पाकिस्तान कहरा कि हमको हिंदुस्तान से सीखेने की ज़लेट नहीं है तो उसको श्याध को हमसे सीख लेके ही-सी Τमिने ज़ुआ है इस लिए हित्व हम इस परे के बशिम में रह रह रहे हैं चिस तरह के समाघ ञार में जहां पर अपे ढ़्चे को ! और फिर भी आपको पाक साफ बता रहें यही बड़ी बड़ी बात है सबसे बड़ा सवाल ही है हमारे साथ पूर राजनाइक ओम्रेकाश जी भी जुड़ रहे हैं और प्रकाश जी तो पाकस्टान नसीहत दे रहा था लेकिन अपने गरबान में पहले जहांकर नहीं देख रहा था कहते हैं कि जिनके घर शीषे के हो उन्हें पथ्छन नहीं पेकना चाहिए आप खुद देखे कि यह पाकस्तान की वो सच्चाई है जो पाकस्तान प्रेमी जो भारत की सरजमी पर रहते हैं जो गुरगान करते हैं पाकिस्तान का उन्हें देखना चाहिए कि वहां पर रहने वाले हिंदूों के साथ किस कदर अत्याचार होता है उनकी बेचियों के साथ किस कदर अत्याचार होता है और अगर भारत इस पोजिशन में आ चुका है कि उसकी आवाज उटने पर बडी ध मक होती है तो भारत को ऐसे लोगों के साथ कड़ा होने की जरूरत है ऐसे हिंदु परिवारों के साथ कड़ा होने की जरूरत है और उनके खिलाफ जो लोग इन पर अत्याचार कर रहे हैं उनके खिलाफ इंटरनाशनल प्लाटफॉर्म पर बड़ी कारवाई उठाने की भी जरूरत है हम उम्मीद करते हैं कि जो खबर हमने दिखाई उसका असर शिरू हो चुका है और एक बड़ा असर बड़ी तस्विर हमारे सामने जल्दी होगी बहुत बर शुक्रिया